अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं Arzoo Ansari आज के इस नई वीडियो में आप लोगों को छह जिक्र जो Dua Karne Se Pahle हमें ज़रूर पढ़ने चाहिए। यकीनन जब आप परेशान होते हैं या किसी मुश्किल में पड़ जाते हैं तो आपके हाथ अल्लाह की बारगाह में उठते हैं, क्योंकि वही है जो इस मुश्किल से हमें निकाल सकता है। लेकिन हमारे बहुत से नाजरीन ये समझ नहीं पाते कि दुआ कैसे करें, अपनी बात कहने से पहले हमें क्या-क्या जिक्र करने चाहिए जिससे हमारी दुआ में वजन पैदा हो जाए। ऐसे ही छह जिक्र और अज़कार आज की इस नई वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगी, तो आप लोग इन अज़कार को अपनी दुआओं में ज़रूर शामिल कर लें। दुआएं और अज़कार बताने से पहले आप लोगों से गुजारिश करती हूँ, चैनल पर नए हैं तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए मैं आप लोगों को दुआएं बताती हूँ। नंबर एक पर है अल्हम्दुलिल्लाह, और इसका तर्जुमा ये है कि तमाम तारीफ़ें अल्लाह अज़्ज़ वजल के लिए हैं। नंबर दो पर है सुबहान अल्लाहि व बिहम्दी, और इसका तर्जुमा ये है कि अल्लाह की ज़ात पाक है और उसी की हम्द है। और इसका फ़ायदा ये है कि इसको पढ़ने पर जन्नत में एक पेड़ लगा दिया जाता है। नंबर तीन पर है सुबहान अल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर, और इसका तर्जुमा ये है कि अल्लाह की ज़ात पाक है, तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं और अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं। अल्लाह अज़्ज़ वजल सबसे बड़ा है और इसका फ़ायदा ये है कि इसके पढ़ने पर गुनाह झड़ते हैं। नंबर चार पर है ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, और इसका तर्जुमा ये है कि नहीं है कोई कुव्वत और ताकत अल्लाह के सिवा। और इसका फ़ायदा ये है कि हदीस में इसको पढ़ने की फजीलत कुछ इस तरह बयान की गई है, इसका पढ़ने वाला जन्नत के जिस दरवाजे से चाहेगा दाखिल हो जाएगा। नंबर पाँच पर है दुरूद शरीफ, यानी कि दुरूद इब्राहिम। मैं आप लोगों को दुरूद इब्राहिम पढ़ के बताती हूँ। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। जितनी बार हो सके इस दुरूद शरीफ को जरूर पढ़ें। जुमा के दिन तो इसका खूब एहतमाम करना चाहिए। दुरूद शरीफ में सबसे बेहतर दुरूद इब्राहिम है जो नमाज में पढ़ी जाती है, और अगर वो याद ना हो तो पढ़ें अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। इसका फ़ायदा ये है कि जो शख्स एक बार अल्लाह के रसूल पर दुरूद शरीफ भेजता है उसके दस गुनाह मुआफ़ कर दिए जाते हैं और दस दर्जात बुलंद अल्लाह फरमाते हैं। नंबर छः पर है कुरान की कुछ आयतें पढ़ना। कुरान में खासकर जो रब्बना दुआएं हैं उनको अपनी दुआओं में शामिल ज़रूर करना चाहिए। मैं आप लोगों को पढ़ के बताती हूँ। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना वकीना अज़ाबन्नार। और इसका तर्जुमा ये है कि यह ए हमारे रब, हमारे लिए दुनिया में भलाई अता फरमा और आखिरत में भलाई अता फरमा और हमें जहन्नम के अजाब से बचा। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को इस वीडियो से कुछ न कुछ इल्म में इजाफा ज़रूर हुआ होगा। मिलती हूँ अगली वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम।